हलो दोश्तों कैसी वाप सब्सक्राइब आज मैं आपको बताने जा रहा हूं डुगा रिल्वेस्टेशन पे क्या काम हुआ है और क्या काम हो रहा है जो मैंने पहले वीडियो डेपलोड की थी उसमें थोड़ी सोंड की प्रॉब्लम हो चुकी थी अगर आज भी सोंड की प्र इसके साथ ही चीह कि अभी ऐड़ी काम के रचान हमें ब्लाये ए एक टैनल है इसमें अभी इत्म काम काम अग्य मत शिक हैं तो आपको मैं जान करी दे दूँ यह जो टरनल T13 है इसमें अभी ट्रैक अकाउंट चल रहा है और दो मिलने के बाद यह टरनल आल्मूस्ट अंडर परसंट कम्प्लीट हो जाएगा तो यहां पर लाइट लिंग का काम अल्मूस्ट हो चुका है बस यह वाइडर सेक्शन में ट्रैक का काम बचा है इसके साथ ही यह जो डुगा रेलियो सेशन है यहां पर अभी लाइट का काम बचा है और साथ में लाइट के बाद का काम जो ट्रैक का है बहुत थोड़ा बहुत बचा है उसके बाद बाकी रिटेनिंग वाल का का काम चल रहा है और साथ में आपको जो टरनल दिकھरा है सामने यह टीटेवल पीटू है यहां पर ट्रैक का भी और लाइट का भी 100% काम हो चुका है तो अभी ये डुगर रेल्वेस्टेशन यहां पर लाइट का कम होना है, तो साथ में ये टरनल है जो टी थर्टनी पीवन यहां से अभी ड्रैन का कम थोड़ा बहुत बचा है, यहां पर कल वर्ड एक पाइप ढाली जाएगी, जो अंदर से पानी आएगा उसको बाहर निकला हो जाएगा, तो उसके बाद फिर आप दो हज़र चोबीस में यहां पर कट्राटू दुग्या तक तो अल्मुस्ट हंडर प्रिसंट ट्रैन चलेगी, तो साथ में अभी टी फोटिन जो टरनल है वहां पर लाइनी का कम चल रहा है, वो भी तो हज़र चोबीस में हाल जो सेक्शन है वहां पर ट्रैन चलती हुई देखेगी, आप यहां पर विज़र जरूर किजिएगा जब ट्रैन चलेगी, जब भी आप कभी कट्रा वेश्न देवी में आओगे, जब ट्रैन चलेगी उसके बाद आपको वहां से कश्मीर भी जाना चाहिए, जो हांग पर रहने के लिए भी होटल जब गरा बन जाएंगे, अभी तो इस टाइम रहने की सुभीदा नहीं है, बट जब ट्रैन चलेगी तब तक यहां पर रहने का भी पूरा इंतजाम हो जाएगा, तो इसलिए आपको एक बार तो जरूर आना चाहिए, जहां की सिंडरी द जरूर गुजारना चाहिए, तो आपको पता चलेगा भाड़ों की कितनी खुबसूरती है, थैंक्यू, धन्याबाद